बोजपुरी सुपस्टार खेसारी लाल यादो ने अपनी फिल्म संघर्ष से लोगों की बोलती बंद कर दी है जी हाँ खेसारी लाल यादो की फिल्म संघर्ष आज कल बोजपुरी सिनेमा पर अपना जादू भिखेर रही है मा तुझे सलाम यानि की पवन सिंग के फिल्म मा तुझे सलाम जब आई तब लगा कि भोचपुरी इंडस्ट्री के लिए यह फिल्म सौगाद बन कराई है इस साल की इससे बड़ी जबर्जस्त हिट फिल्म कोई हो ही नहीं सकती लेकिन संघर्ष ने ये दावा फेल कर दिया संघर्ष इन दिनों लगातार ताबर तोड बिजनस कर रही है और साथ ही भोचपुरी सिनिमा की दशा और दिशा दोनों बदल रही है ये तो रही फिल्म संघर्ष की बाद जो आज कल भोचपुरी सिनिमा पर अपने सफलता का जादू बिखेरे हुए है अब बात दूसरे पहलों की जी हाँ आपको तो निरहुआ और शशिकांत का विवाद याद होगा तो आपको बता दे कि संघर्ष फिल्म के लिए शशिकांत ने खेसारी लाल यादो की भर भर कर तारिफ की है उन्होंने खेसारी लाल यादों के बारे में लिखा है कि खेसारी लाल यादों की यह फिल्म बहुत ही बढ़िया है यह वही शशिकान्त हैं जिन्होंने कभी खेसारी लाल यादों के बारे में यह लिखा था कि उनकी फिल्मों के लिए बायर नहीं मिल रहे हैं बिहार में बारे में अच्छा अच्छा बया किया है और वहीं वो निरहुआ और सभी के बारे में जो मर्जी आये वो लिख देते हैं खैर वैसे कहते हैं ना कि उगते सूरज को सभी सलामी देते हैं तो वो खिस्ता यहां सबसे परफेक्ट बैठता है भोजपुरी जगत की होट और मसालेदार गौसिप के लिए हमें सबस्क्राइब करना बिल्कुल नहीं हुए